आज की वीडियो में हम बहुत ही टेस्टी bache huye chawal k snacks बनाने वाले हैं, जो सुबह-सुबह की जल्दबाजी में हम इस स्नैक्स को बहुत ही इजीली बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। और इस स्नैक्स को खाने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि इतने टेस्टी स्नैक्स आपने bache huye chawal से बनाए हैं। तो चलिए इस टेस्टी स्नैक्स को हम बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो स्नैक्स बनाने के लिए यहाँ हमने बचे हुए चावल लिए हैं और इस चावल को हमें एक ब्लेंडिंग जार में डालना है, क्योंकि हमें इसे दरदरा सा ग्राइंड करना है। तो यहाँ मैं सवा कप बासी चावल लेने वाली हूँ और अब इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने में हमें इसमें कोई भी पानी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो इस तरह का हमें इसे ग्राइंड करना है। यहाँ आप देख सकते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा मोटे चावल दिख रहे हैं और ना ही बहुत ज़्यादा हमने बारीक करे हैं। अब एक बाउल में हम इन्हें निकाल लेंगे और इन चावलों में हमें मिलाना है एक मीडियम साइज़ का आलू। तो आलू हमने बॉईल कर कर ही लिया है और आलू आपको ग्रेट कर कर ही लेना है। बारीक कटी हुई थोड़ी सी हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और बारीक कटी हुई बिल्कुल थोड़ी सी हमने प्याज ली है, इसे भी डाल देंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे और इसमें हम एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, आधा चम्मच हम इसमें तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे और तीन चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। इसमें हमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ हमें इसे मिक्स करके एक डो फॉर्म में ले आना है। तो आप देख सकते हैं ये डो फॉर्म में आ रहा है। तो उससे पहले एक चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर भी डाल देंगे। मैं अमचूर पाउडर डालना भूल गई थी, तो यहाँ मैंने अमचूर पाउडर भी एक चम्मच डाल लिया है। तो अब अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिला लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा हमारा डो फॉर्म में बनकर तैयार हो गया है और बिल्कुल भी हमने इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करा है। तो अब हम इसके गोल गोल से डिज़ाइन देंगे। तो उसके लिए यहाँ मैंने ग्लास का इस्तेमाल किया है। अब आधा डो लेंगे हम और ग्लास में हम इसे डालकर अच्छे से दबाते हुए भरेंगे ताकि बिल्कुल टाइट हो जाए ये। तो हमें इसे अच्छी तरह से दबा देना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने ग्लास में अच्छी तरह से हमारे डो को दबाते हुए नीचे की ओर कर दिया है। अब ये बिल्कुल टाइट हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, इसे थपथपाते हुए बाहर निकाल लेना है। बहुत इजीली ये निकल आता है, टाइम नहीं लगता है। यहाँ आप देख सकते हैं और हमने इसे बिल्कुल टाइट दबाया था जिससे कि ये ना ही बीच से क्रैक होगा ना ही टूटेगा। तो अब हम नाइफ़ से इसे कट करेंगे।
और हाथों की हेल्प से शेप देते जाएंगे। तो इस तरह से कट करेंगे और शेप देते जाएंगे। हल्के हल्के हाथों से हम गोल शेप दे देंगे। तो आप इस प्रोसेस को हाथों से भी कर सकते हैं आप, या फिर कोई और भी इसमें शेप दे सकते हैं। तो यहाँ मैं इसी तरह के गोल शेप देने वाली हूँ, तो इसीलिए मैंने ग्लास का इस्तेमाल किया था। आप हाथों से भी इस तरह से इसके शेप दे सकते हैं। तो हमारे बासी चावल के सारे स्नैक्स बनकर तैयार हैं और हमने यहाँ मैदे की स्लरी भी बना ली है। और तीन ब्रेड के हमने स्लाइस लिए थे, जिसे मिक्सी जार में डालकर हमने इसके ब्रेड क्रम्स बनाकर तैयार करे हैं। तो हमारी एक एक टिक्की अब हम उठाएंगे और स्लरी में डालेंगे और स्लरी से निकालकर हम इसे ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। और इसे कोट करके अब हम अलग करते जाएंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी स्नैक्स बनकर तैयार होते हैं। यहाँ हमारी एक टिक्की रेडी हो गई है, इसे हम अलग रखेंगे और दोबारा से भी यही प्रोसेस हमें कर लेना है। स्लरी में डिप करेंगे और हम इसे ब्रेड क्रम्स में डालकर कोट कर लेंगे। और ब्रेड क्रम्स में इसे कोट कर लेने के बाद हमें सारे इसी तरह से टिक्की को कोट करके रख लेना है। तो यहाँ हमारी सारी टिक्की रेडी हो गई हैं। अब हमें इन्हें फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए ऑयल को हमने पहले से ही गरम पर चढ़ा दिया था। एक एक करके हम इसमें टिक्की डालते जाएंगे। जितनी भी हमारी टिक्की इसमें आ जाती है हमें इसमें डाल देनी है। और टिक्की को हमें फ्राई करना है मीडियम हाई फ्लेम पर। जैसे ही इसमें अच्छा सा कलर दिखाई देने लगता है तो हम इन्हें फ्लिप करते जाएंगे। और फ्लिप करने के बाद इसे हम दूसरे साइड से भी अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो दोनों ही साइड से अच्छा सा कलर आ गया है। अब हम एक एक करके हमारी टिक्की को हम निकाल लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी और हल्के फुल्के हमारे स्नैक्स बनकर तैयार हुए हैं। आपने देखा कितना आसान था इसे बनाना। अब दूसरा बैच भी हम इसी तरह से डाल देंगे और इसे भी फ्राई होने के बाद निकाल लेंगे। बचे हुए चावल की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है ये, खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं और इसे खाने के बाद कोई भी यकीन नहीं करेगा कि ये आपने बासी चावल से बनाए हैं स्नैक्स। और ये स्नैक्स बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। अगर आपके घर में भी चावल बचते हैं तो आप भी इसी तरह के स्नैक्स ज़रूर बनाएं। आपको ये बहुत ही पसंद आएंगे क्योंकि बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है। इसे बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है। और सुबह-सुबह की भाग दौड़ में बहुत ही इजीली आप इस चावल के स्नैक्स को बना सकते हैं और इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बच्चे इसे बहुत शौक से खाना पसंद करेंगे। आप इसे टोमेटो केचप के साथ भी इंजॉय करेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये। तो आपका जैसा मन चाहे आप इसे इंजॉय कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी टेस्टी मज़ेदार से bache huye chawal k snacks की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको मेरी इस टेस्टी मज़ेदार से bache huye chawal k snacks की रेसिपी कैसी लगी।